नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके मेरे यूट्यूब चैनल में। आज के सेशन में हम लोग monthly current affair पढ़ने जा रहे हैं। ये मंथ रहेगा हमारा April, जो कि लेक्चर नंबर थ्री रहेगा। इसके पहले हम लोगों ने दो लेक्चर कंप्लीट कर लिया है, लेक्चर वन और लेक्चर टू। ये है हमारा Lecture-3, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप लेक्चर वन और लेक्चर टू को देख सकते हैं। तो चलिए सेशन को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Jagdish and Bhagwati and Vijay Kelkar are well known. Hindi और इंग्लिश दोनों में ही क्वेश्चंस यहाँ पर दिए गए हैं, तो हिंदी वाले हिंदी और इंग्लिश वाले इंग्लिश को पढ़कर सुविधा अनुसार समझ सकते हैं क्वेश्चंस को। जगदीश एंड भगवती और विजय केलकर क्यों प्रसिद्ध हैं? क्योंकि ये दोनों एक इकोनॉमिस्ट हैं, ठीक है, अर्थशास्त्र जिन्हें बोला जाता है। ये रहा भगवती जी का प्रोफाइल फोटो और ये रहा केलकर जी का प्रोफाइल फोटो। देखिए भगवती जी जो है वो अभी भी अमेरिका एकेडमी में एज ए प्रोफेसर के रूप में पढ़ाते हैं, ठीक, प्रोफेसर। और केलकर जी के बारे में, तो जब भारत में जीएसटी आया हुआ था तो उस समय जीएसटी के ये एज ए आर्किटेक्ट के रूप में काम किए थे, आर्के, आर्किटेक्ट के रूप में काम किए थे, यानी जीएसटी के निर्माण में इनका बहुत बड़ा योगदान था, ठीक है। तो चलिए मूव करेंगे। और एक बात और बता दूं, इसके साथ साथ इन्हें पद्म विभूषण और भारत रत्न दोनों मिला है। एक नंबर इन्हें पद्म विभूषण और दो नंबर भारत रत्न भी मिला है, ठीक है। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। What is the bank rate after RBI's bio-monthly monetary policy statement released on April 5, 2024? 5 April 2024 को जारी आरबीआई के द्विमासिक मौद्रिक नीति के बाद बैंक दर क्या है? ये रहा ऑप्शन नंबर डी 6.5%, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक शब्द आया हुआ है मॉनेटरी पॉलिसी, इसके बारे में थोड़ा सा अध्ययन करेंगे। मॉनेटरी पॉलिसी वो चीज़ होता है जैसे कि हर देश का अपना एक सेंट्रल बैंक होता है, ठीक है, हर देश का अपना एक सेंट्रल बैंक होता है। उसी तरह इंडिया का भी अपना एक सेंट्रल बैंक है। इंडिया का कौन बैंक है? आरबीआई, जो कि इंडिया का सेंट्रल बैंक है। तो मॉनेटरी पॉलिसी में ये काम कर, क्या करती है? ये काम करती है जीडीपी के ग्रोथ में काम करेगी। इसके साथ साथ कौन से बैंक ने कितना रेट निर्धारण किया है उस पर ये निर्धारण करेगा। उसके साथ साथ आरबीआई यानी इंडिया का जो सेंट्रल बैंक आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो हर एक बैंक का स्ट्रेटेजी तैयार करेगी, स्ट्रेटेजी, स्ट्रेटेजी तैयार करेगी। ये होता है मॉनेटरी पॉलिसी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Verkhovna Rada is the parliament in. Verkhovna Rada कहाँ की संसद है, ये आपसे क्वेश्चन कर रहा है, तो ये है यूक्रेन का पार्लियामेंट। ठीक है, देखिए ये एक यूनिकैमरल है, यूनिकैमरल इसका हिंदी में होता है एक सदनीय। ठीक है, हर एक देश में अलग-अलग सदन होते हैं, जैसे किसी देश में द्विसदन होते हैं तो किसी देश में एक सदन होता है, तो उसी तरह यूक्रेन में एक सदनीय है जिसे यूनिकैमरल कहा जाता है, जिसका नाम क्या है, वेरखोवना राडा। अब आइए थोड़ा सा यूक्रेन के बारे में अध्ययन करेंगे। राजधानी कीव होगा, मुद्रा यूक्रेनियन हर्वेनिया, आधिकारिक भाषा यूक्रेन रहने वाला है। जनसंख्या 2022 के हिसाब से विश्व बैंक ने दिया था 3.8 करोड़। प्रधानमंत्री डेनिस श्यामल और राष्ट्रपति होंगे जेलेंस्की। ये रहा जेलेंस्की का प्रोफाइल फोटो। ठीक है, अब देखिए मैं यहाँ पर जैसे आपको बताया यूनिकैमरल, तो दो तरह के सदन होते हैं, एक बाइकैमरल होता है, एक यूनिकैमरल होता है। ठीक है, चलिए इसके बाद वाले स्लाइड में हम लोग समझने की कोशिश करेंगे कि ये क्या होता है। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं, ये है बाइकैमरल लेजिस्लेचर यानी द्विसदनीय विधानमंडल। ठीक है, हिंदी में भी दिया हुआ है। तो द्विसदनीय विधानमंडल क्या होता है, जिसमें जिस देश में या फिर जिस स्टेट में हम लोग अपने भारत की बात करते हैं, ठीक है, भारत में टोटल 28 स्टेट्स हैं, तो कुछ स्टेट में जो है वो बाइकैमरल लेजिस्लेचर है यानी द्विसदनीय विधानमंडल है, और कुछ कुछ स्टेट में ऐसे हैं एक सदनीय विधानमंडल है। तो विधान परिषद एक हो गया और विधानसभा दो हो गया। ये मैं स्टेट की बात कर रहा हूँ। अगर मैं सेंट्रल की बात करूँ, अगर मैं सेंट्रल की बात करूँ तो सेंट्रल में दो सदन होते हैं, आप सभी को पता है। एक होता है राज्यसभा, राज्यसभा, और दूसरा होता है लोकसभा। ठीक है, इसे हम लोग अपर हाउस कहते हैं, अपर हाउस, और इसे हम लोग लोअर हाउस कहते हैं, ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ठीक उसी प्रकार हर स्टेट का अपर और लोअर हाउस होता है, यानी जिस स्टेट में बाइकैमरल लेजिस्लेचर होगा वहाँ पर विधान परिषद और विधानसभा होगा। ठीक है, और जिस स्टेट में यूनिकैमरल होगा वहाँ पर सिर्फ विधानसभा होगा। तो विधान परिषद जो होता है वो स्टेट का अपर हाउस होता है, ये आपको याद रखना है। वो स्टेट का अपर हाउस होता है यानी कि उच्च सदन, और विधानसभा जो होता है वो स्टेट का लोअर हाउस होता है यानी कि निम्न सदन होता है, ये आपको याद रखना है। अब चलिए इसके बाद वाले स्लाइड में हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से ऐसे स्टेट्स हैं जिनके पास द्विसदनीय विधानमंडल है।
ये देखिए, बाइकैमरल लेजिस्लेचर स्टेट, द्विसदनीय विधानमंडल राज्य कौन कौन से हैं जिनके पास विधान परिषद और विधानसभा दोनों ही है, जैसे कि तेलंगाना, महाराष्ट्र, कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार और आंध्र प्रदेश। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चंस मिल सकते हैं आपके एग्जाम में। तो कितने स्टेट हो गए? टोटल छः स्टेट हो गए भारत के जिसके पास द्विसदनीय विधानमंडल है। मैंने आपको बताया था ना द्विसदनीय क्या होता है, एक विधान परिषद और एक विधान सभा होता है। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। यूनिकैमरल देख लेते हैं। यूनिकैमरल मतलब यानी एक सदनीय विधानमंडल जहां पर सिर्फ लेजिस्लेटिव असेंबली यानी कि विधानसभा होगा। विधानसभा क्या होता है? किसी भी स्टेट का लोअर हाउस होता है। हमारे भारत में टोटल स्टेट की बात करें तो अभी 28 स्टेट्स हैं, जिसमें से छः स्टेट ऐसे हैं जिसके पास क्या है, बाइकैमरल बाइकैमरल लेजिस्लेचर है। बाकी 22 स्टेट्स ऐसे हैं जिस जिसके पास यूनिकैमरल है। क्या है? यूनिकैमरल लेजिस्लेचर लेचर, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है, यहाँ से क्वेश्चंस बन सकते हैं। तो अभी आपको क्लियर हो गया होगा कि यूनिकैमरल और बाइकैमरल क्या होता है, ठीक है। इसके अलावा अब हम कुछ आर्टिकल के ऊपर अध्ययन करेंगे कि कौन से आर्टिकल कौन से यूनिकैमरल में आता है या फिर बाइकैमरल क्या होता है, ये सारे चीज़ पर अप्लाई होता है। देखिए यहाँ पर जैसे कि अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, राज्यों के विधानमंडल का गठन। देखिए विधानमंडल में बाइकैमरल भी हो सकता है और यूनिकैमरल भी हो सकता है, ठीक है। तो विधानमंडल जो है उसमें विधान सभा और विधान परिषद दोनों हो सकता है, ठीक है। यानी कि लोअर हाउस और अपर हाउस जो है उनके गठन के बारे में बताया गया है अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में। याद रखना है, सारे के सारे फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में क्या बोला है? राज्य में विधान परिषद का उन्मूलन या फिर निर्माण करना। विधान परिषद क्या है? विधान परिषद मैंने आपको बताया था अपर हाउस है, ठीक है। ये अपर हाउस होता है किसी भी स्टेट का। उसके बाद अनुच्छेद 170 में विधानसभाओं की संरचना। देखिए विधान परिषद अपर हाउस हो गया तो विधानसभा क्या हो गया? लोअर हाउस हो गया, ठीक है। लोअर हाउस ये आपको याद रखना है। तो लोअर हाउस के संरचना के बारे में बता रहा है अनुच्छेद 170। अनुच्छेद 171 क्या बोल रहा है? विधान परिषदों की संरचना। विधान परिषद की यहाँ पर संरचना के बारे में बोल रहा है। और एक सौ बहत्तर बोल रहा है विधान मंडल की अवधि, यानी कि बाइकैमरल हो या फिर यूनिकैमरल हो, द्विसदनीय हो या फिर एक सदनीय हो, उनके अवधि के बारे में बता रहा है अनुच्छेद 172 में। अनुच्छेद 173 में राज्य विधानमंडल के सदस्यों के लिए योग्यता बता रहा है कि विधानमंडल में अपर हाउस अपर हाउस यानी कि विधान परिषद विधान परिषद और लोअर हाउस हो जाएगा आपका विधान सभा, ठीक है। तो विधान परिषद और विधानसभा में क्या योग्यता होना चाहिए किसी भी स्टेट के वहाँ पर मेंबर बनने के लिए, वो अनुच्छेद 173 बोलता है। अनुच्छेद 174 क्या बोलता है? राज्य विधानमंडल के सत्र, सत्रवासन और विघटन के बारे में बताता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ से एक फैक्ट और मिलता है, वो फैक्ट क्या है, जैसे कि विधान परिषद और विधानसभा, विधान परिषद और विधान सभा, ठीक है। तो ये दो सदन होते हैं। विधानसभा क्या होता है? लोअर हाउस होता है किसी भी स्टेट का। तो लोअर हाउस के जितने भी मेंबर होंगे, मान लीजिए लोअर हाउस के किसी स्टेट के तीस मेंबर है, ठीक है। तो अपर हाउस में यानी कि विधान परिषद में मेंबर की संख्या क्या होगी, तो वो मेंबर की संख्या हो जाएगी वन बाई थर्ड, यानी कि दस हो जाएगा, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पर तीस है तो उसका वन बाई थर्ड मेंबर जो है वो विधान परिषद में नॉमिनेटेड होता है, ये आपको याद रखना है। अगर मान लीजिए यहाँ पर सिक्सटी होता तो यहाँ पर सिक्सटी का वन बाई थर्ड हम लोग निकालेंगे, कितना होगा, ट्वेंटी, तो यहाँ पर ट्वेंटी मेंबर होंगे। उसी तरह जितने भी मेंबर होंगे विधानसभा में, अगर बाई कैमरल है वहाँ पर, अगर वहाँ पर विधानसभा के मेंबर जितने भी हैं उसका वन थर्ड कर दीजिएगा तो वहाँ के विधान परिषद का मेंबर का संख्या निकल जाएगा। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, चलिए देख लेते हैं। Maryse Condé died at the age of 19 April 1st 2024 in France. She was well known as, तो वो एक नॉवेलिस्ट, ठीक है, नॉवेलिस्ट है। चलिए मूव करेंगे। The first patient to receive a kidney transplanted from a genetically modified dash on March 21st was discharged from the hospital of Boston, जो कि यूएस में है, April थर्ड 2024। 21 मार्च को अनुवांशिक रूप से संशोधित इनमें से किस जानवर के किडनी के प्रत्यारोपित करने वाले पहले मरीज को 3 अप्रैल 2024 को यूएसए के एक अस्पताल से छुट्टी दे दी गई है? तो वो रहा पिग, यानी सुअर के किडनी का ट्रांसप्लांट किया गया है। किसमें? मनुष्य में, ठीक है। सुअर के जो किडनी है वो ट्रांसप्लांट किया गया है मनुष्य के किडनी में। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। Which of this launched Padhanisha an A I based music learning app? इनमें से किसने ए आई आधारित संगीत सीखने वाले ऐप पाधानिशा को लॉन्च किया है? आप सभी कोई जानते हैं, ये सारेगामा का होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए सारेगामा होगा, जैसे कि सा रे गा मा पा धा नी सा, पाधा निशा, आ गया ना सारे गामों में। चलिए मूव करते हैं अगला question. The government has remove duty on kala namak variety of which for export up to hundred tons through six specified custom stations. सरकार ने छः निर्दिष्ट सीमा शुल्क स्टेशन के माध्यम से 1000 टन तक के निर्यात के लिए इनमें से किस काला नमक किस पर शुल्क हटा दिया है? तो वो रहेगा राइस, ठीक है, इसके ऊपर से शुल्क हटा दिया है सरकार ने। अब देखिए ये रहा प्रोफाइल फोटो, ये एक तरह का चावल है जो ब्लैक राइस के नाम से जाना जाता है, जिसे काला नमक भी कहा जाता है, ठीक है। तो काला नमक के चार किस्म होते हैं, ये एक चावल का किस्म है के एन थ्री, बौना काला नमक 101, बौना काला नमक 102 और काला नमक किरण, ये चार किस्म होते हैं। और ये किसने विकसित किया है? तो इसे विकसित किया है डॉक्टर आर सी चौधरी ने, ये आपको याद रखना है। इसके बाद बुद्ध का इसे उपहार भी कहा जाता है। यह सभी बासमती किस्म से अधिक मजबूत चावल है। मूव करेंगे आगे की तरफ। Which of this has acquired A I driven news platform Artifact? इनमें से किसने ए आई संचालित समाचार प्लेटफॉर्म आर्टिफैक्ट का अधिग्रहण किया है? वो रहेगा याहू, ठीक है। तो आइए याहू के बारे में थोड़ा देख लेते हैं। याहू के संस्थापक जो हैं जेरी यांग और डेविड फिलो। इसकी स्थापना हुई थी जनवरी उन्नीस सौ चौरानवे में। मुख्यालय की अगर बात करें यानी कि हेडक्वार्टर, तो हेडक्वार्टर रहेगा आपका न्यूयॉर्क, संयुक्त राज्य अमेरिका। मूव करेंगे आगे की तरफ। नवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। The Supreme Court on April fifth twenty twenty four transfer to itself all the pending cases before various high court challenging the impositions of how much percent goods and service tax on online gaming companies. Supreme Court ने 5 अप्रैल 2024 को ऑनलाइन गेमिंग कंपनी पर कितने प्रतिशत जीएसटी लगाने की चुनौती देने वाले विभिन्न राज्यों के उच्च न्यायालयों के समक्ष लंबित सभी मामलों को अपने पास हस्तांतरित कर लिया है? तो वो रहेगा 28%, ठीक है। टोटल जो है 28% जीएसटी लगेगा ऑनलाइन गेमिंग प्लेटफॉर्म पर। अब आइए सुप्रीम कोर्ट के बारे में थोड़ा सा अध्ययन कर लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट के बारे में थोड़ा सा अध्ययन कर लेते हैं क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। फैक्ट नंबर वन क्या है कि अभी जो है प्रेजेंट में चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, और ये पचासवें जज हैं, ये आपको याद रखना है। पचासवां जज के रूप में इन्होंने शपथ लिया है। फिफ्टी, नाम क्या है? D Y Chandrachud. 124, आर्टिकल 124 में यह मेंशन किया गया है कि भारत में एक सुप्रीम कोर्ट होगा। सॉरी यहाँ 25 हो गया, ये 124 होगा, ठीक है।
आर्टिकल यानी भारतीय संविधान के आर्टिकल 124 में यह बताया गया है कि भारत में एक सुप्रीम कोर्ट होगा। इसका मेन जो है हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वो है दिल्ली में, और दिल्ली जो है एक यूनियन टेरिटरी है, ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, प्रेजेंट में सुप्रीम कोर्ट में जजों की संख्या कितनी है? 33 प्लस वन, यानी कि टोटल 34। 33 अन्य जज होंगे और एक जो होगा मेन जज होगा, जैसे कि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जिसे हम लोग कहते हैं, वो है डी वाई चंद्रचूड़। ठीक है, तो ये रहा कुछ एक्स्ट्रा जानकारी सुप्रीम कोर्ट से। चलिए मूव करेंगे आगे की तरफ। और एक जानकारी मैं यहाँ पर बता दूँ, इनका कार्यकाल जो होता है या तो छः ईयर्स होगा, छः साल होगा, या फिर पैंसठ वर्ष। इनमें से जो सबसे पहले आ जाएगा वो रिटायर्ड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या बोल रहा है देखिए, the National Maritime Day was observed on April fifth twenty twenty four to commemorate the maiden voyage by an Indian ship S S Loyalty to United Kingdom in year which year. Hindi में किस वर्ष भारतीय जहाज एसएस रॉयल्टी द्वारा यूनाइटेड किंगडम की पहली यात्रा के उपलक्ष्य में 5 अप्रैल 2024 को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया है? तो वह है 1919। फर्स्ट टाइम जो है 1919 ईस्वी में, यानी कि 5 अप्रैल 1919 में भारत से यूनाइटेड किंगडम तक एसएस रॉयल्टी बोलकर एक जहाज़ थी, शिप, वो गई थी। ठीक है, इसलिए 5 अप्रैल को नेशनल मैरीटाइम डे सेलिब्रेट किया जाता है। ठीक है, चलिए मूव करेंगे। ग्यारहवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। Emerged as the number one state in penetration of electric two vehicle two wheelers in country's fiscal year 2024. वित्तीय वर्ष 2024 में इनमें से कौन से स्टेट देश में इलेक्ट्रिक दोपहिया वाहन की पहुंच में नंबर वन राज्य के रूप में उभरा है? Option number C Kerala. ये तो रहा स्टेट। अब आइए हम लोग हिल स्टेट के बारे में थोड़ा सा ध्यान देते हैं। हिल स्टेट में नंबर वन पोजीशन रहेगा उत्तराखंड का, जिन्होंने नौ हज़ार छप्पन इलेक्ट्रिक वाहन पंजीकृत किया है। उसके बाद हिमाचल प्रदेश जो है वो दूसरे नंबर पे है चौदह सौ बावन, जम्मू कश्मीर तीसरे नंबर पे छत्तीस सौ सैंतीस, लद्दाख जो है वो चौथे नंबर पे है सैंतीस। तो इस तरह से मिलाकर टोटल चार पहाड़ी राज्यों में चौदह हज़ार एक सौ बयासी वाहन पंजीकृत किए गए हैं। चलिए मूव करेंगे अगले क्वेश्चन पर। Who is the C M D chief managing director of Anand headquarters National Dairy Development Board? Option number A Minesh Shah. Anand मुख्यालय वाले राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड के सी एम डी कौन है? तो मिनेश शाह जी है।
अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर तेरहवा क्वेश्चन है जो कि how much did the government get in selling its stake in public sector companies in 2023-2024? 2023-24 के सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों में अपनी हिस्सेदारी बेचने से सरकार को कितने प्रतिशत की लाभ हुई है? प्रतिशत नहीं, कितना लाभ हुआ है ये क्वेश्चन कर रहा है। ऑप्शन नंबर सी 16,507 करोड़ का लाभ हुआ है भारतीय सरकार को। ठीक है, मूव करेंगे चौदहवां क्वेश्चन पर। What were India's foreign exchange reserve during the week end March 29, 2024? 29 मार्च 2024 को समाप्त सप्ताह के दौरान भारत का विदेशी मुद्रा भंडार कितना था? ऑप्शन नंबर ए 645.58 बिलियन। ठीक है, चलिए मूव करेंगे पंद्रहवा question. Who is India's richest woman according to Forbes world billionaire list? Forbes की विश्व अरबपति की सूची के अनुसार भारत में सबसे अमीर महिला कौन है? Option number C Savitri Jindal. ये रहा प्रोफाइल फोटो। चलिए, और मेल की अगर बात करें तो वो है मुकेश अंबानी। मुकेश अंबानी, ये आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, सोलहवां क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। Chandrashekhar Ghosh will step down as MD and CEO of which bank upon completion of his current tenure on July 9, 2024. Chandrashekhar Ghosh 9 जुलाई 2024 को अपना वर्तमान कार्यकाल पूरा होने पर किस बैंक के एमडी और सीईओ के रूप में पद छोड़ देंगे? वो है बंधन बैंक। ठीक है, ये रहा उनका प्रोफाइल फोटो। मूव करेंगे अगले क्वेश्चन पर। Which was the highest cargo handling major port of the country which 145.38 MMT cargo throughput in fiscal year 2023-2024? Hindi में बोल रहा है वित्तीय वर्ष 2023-24 में 145.38 एमएमटी, एमएमटी का फुल फॉर्म देख लीजिए, मिलियन मैट्रिक टन। ठीक है, इसका मतलब होता है million metric ton cargo throughput के साथ देश का सबसे अधिक कार्गो संभालने वाला प्रमुख बंदरगाह कौन सा था? ऑप्शन रहेगा डी कांडला। अब यहाँ पर मैप दिया गया है, भारत के मैप में देखिए ईस्टर्न कोस्ट और वेस्टर्न कोस्ट में टोटल कितने हैं। भारत में देखिए टोटल अगर मेजर पोर्ट की बात करें तो वो है तेरह। ठीक है, जिसमें से अभी हम लोग काउंट करेंगे कौन से स्टेट में कौन कौन से पोर्ट है। जैसे कि देखिए ये नंबर वन पर है कोलकाता पोर्ट, ठीक है, जो कि वेस्ट बंगाल में है। नंबर टू पर है हल्दिया, ये भी वेस्ट बंगाल में है। नंबर थ्री पर है ये वाला पारादीप, जो कि उड़ीसा में है।
ठीक है, नंबर फोर में है विशाखापट्टनम, जो कि आंध्र प्रदेश में पड़ता है। नंबर फाइव में है एन्नोर और नंबर सिक्स में है चेन्नई, दोनों ही कहाँ पड़ेंगे? तमिलनाडु में। और एक है तूतीकोरिन, ये है तमिलनाडु में पड़ता है। सातवां, तो टोटल सात ऐसे पोर्ट है ईस्टर्न कोस्ट में, ठीक है, देख लीजिए टोटल सात मेजर पोर्ट ईस्टर्न कोस्ट में आपको देखने को मिलेंगे। अब हम लोग आते हैं वेस्टर्न कोस्ट की तरफ। वेस्टर्न कोस्ट में पहला जो है वो है आठ नंबर कोचिन, जो कि आपको केरला में देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद है नौ नंबर मैंगलोर, जो कि आपको कर्नाटक में देखने को मिलेगा, कर्नाटका। नेक्स्ट दस नंबर पे है मरमुगांव, जो कि गोवा में आपको देखने को मिलेगा। अगला न्हावा शेवा और मुंबई, ये दोनों यानी कि ग्यारह नंबर और बारह नंबर, ये दोनों आपको महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा, ठीक है, महाराष्ट्र। और फाइनली कांडला बंदरगाह, जो कि आपको गुजरात में देखने को मिलेगा। तो हो गया तेरह। तो टोटल तेरह पोर्ट जो है ये मेजर पोर्ट है भारत के, ठीक है, जिसमें से सेवन पोर्ट जो कहाँ पर है, ईस्टर्न कोस्ट में है। तेरह में से सात हटा दीजिए तो हो जाएगा आपका कितना, छः पोर्ट आपके वेस्टर्न कोस्ट में है। यानी ईस्टर्न कोस्ट में सेवन है और वेस्टर्न कोस्ट में सिक्स पोर्ट है, ये आपको याद रखना है। ये मेजर पोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, टोटल मिला के थर्टीन पोर्ट हो गया। आशा करूँगा यहाँ तक आपको कोई दिक्कत ना हुआ हो। मूव करेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला question, Bernard Arnault has topped Forbes World Billionaire list for the second consecutive year. He is owner of which company? LVMH. ये रहा उनका प्रोफाइल फोटो, ठीक है। आइए उन्नीसवां question, SED is the special excise duty, additional excise duty. देखिए ये इसका फुल फॉर्म बोल रहा है सेड का। एस मीन्स स्पेशल, ए मतलब यहाँ पर आपसे पूछ रहा था क्या होगा, तो ए मतलब होगा एडिशनल और ई मतलब होगा एक्साइज और डी मतलब होगा ड्यूटी, ठीक है। मूव करेंगे बीसवां क्वेश्चन पर। Which corporate group is the first in India to achieve over ten thousand megawatt of renewable energy capacity? दस हज़ार मेगावाट से अधिक नवीनीकरण ऊर्जा क्षमता हासिल करने वाला भारत का पहला कॉरपोरेट समूह कौन सा है? तो वो है अदानी। अब यहाँ पर देखिए आया हुआ है एक शब्द जिसे हम लोग कहते हैं नवीनीकरण ऊर्जा, ठीक है। इंग्लिश में हम लोग क्या बोलेंगे इसे, रिन्यूएबल एनर्जी। तो रिन्यूएबल एनर्जी क्या होता है ये हम लोग पहले देख लेते हैं।
रिन्यूएबल एनर्जी, जिसे नवीनीकरण ऊर्जा भी कहा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर एग्जाम्पल में देखिए वो रिन्यूएबल एनर्जी क्या क्या होता है। देखिए सबसे पहले ये चीज़ समझिए, रिन्यूएबल एनर्जी और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी क्या होता है। रिन्यूएबल एनर्जी वह एनर्जी होता है जिसे हम लोग बार बार यूज़ कर सकते हैं। और नॉन रिन्यूएबल एनर्जी वह एनर्जी होती है, वह ऊर्जा होती है जिसे हम लोग एक बार यूज़ करने के बाद वो ख़त्म हो जाता है, ठीक है। तो ये रहा रिन्यूएबल एनर्जी और ये रहा आपका नॉन रिन्यूएबल एनर्जी। तो दोनों ही मैं आपको बताने जा रहा हूँ यहाँ पर, तो आप देखिए रिन्यूएबल एनर्जी में सोलर एनर्जी आएगा सबसे पहले, उसके बाद विंड आएगा, ठीक है, ये कभी ख़त्म होने वाली नहीं है। देन उसके बाद आएगा आपका बायो एनर्जी, ठीक है, उसके बाद आएगा टाइडल। टाइडल में क्या क्या आएगा, जैसे हम लोग बांध बनाते हैं, लाइक आपका डैम, डैम से जो ऊर्जा हम लोग बनाते हैं वो हो गया। उसके बाद बेस, एस्चुअरीज, ठीक है, ये टाइडल एनर्जी यहाँ से आती है। सोलर एनर्जी आप समझ गए सूर्य से आती है। विंड एनर्जी हवा से होती है, वो जो विंड पाइप जो होता है ना, जो चक्री जैसा घूमता है वो उससे बनता है। और बायो एनर्जी है और ये टाइडल एनर्जी है। तो ये सारे के सारे एनर्जी क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी है, यानी कि इसे हम लोग बार बार यूज़ में ला सकते हैं, ठीक है, ये कभी ख़त्म होने वाली एनर्जी नहीं है। नॉन रिन्यूएबल एनर्जी का मतलब क्या होता है, वह एनर्जी जिसे एक बार यूज़ करने के बाद वो दोबारा यूज़ में नहीं आएगा। तो पहला एग्जाम्पल इसका क्या होगा, पहला एग्जाम्पल होगा कोल, और दूसरा एग्जाम्पल क्या होगा, पेट्रोलियम, पेट्रोलियम, ठीक है। तो ये दो चीज़ ऐसे हैं जो कि नॉन रिन्यूएबल एनर्जी है, एक बार यूज़ करने के बाद इसका यूज़ नहीं किया जा सकता। तो चलिए मूव करेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन जो है इक्कीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Which e-commerce marketplace has launched its new vertical called Bazaar, features low-priced, unbranded fashion and lifestyle products? तो वो रहेगा अमेजॉन इंडिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, इंडियन कंपनी इनमें से कौन सी कंपनी है and Serum Institute of India announced collaboration for global polio eradication. भारतीय कंपनी और सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने वैश्विक पोलियो उन्मूलन के लिए सहयोग की घोषणा की है, वो है Bharat Biotech plus Serum Institute of Technology. आइए भारत बायोटेक के बारे में थोड़ा सा अध्ययन करते हैं। भारत बायोटेक, भारत बायोटेक के अगर हेडक्वार्टर की बात करें तो हेडक्वार्टर होगा आपका हैदराबाद, हैदराबाद इंडिया, ठीक है। इसके फाउंडर, फाउंडर होंगे कृष्णा इल्ला, फाउंडेड ईयर, फाउंडेड ईयर होगा 1996। एरिया सर्व्ड, एरिया सर्व्ड होगा वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड। तो ये सारी जानकारी भारत बायोटेक से, इतना आपको याद रखना है। फिर से मैं दोहरा दूं, हेडक्वार्टर होगा हैदराबाद इंडिया, फाउंडर होगा कृष्णा इल्ला। देखिए कृष्णा इल्ला फाउंडर भी हैं, सीईओ और एमडी भी हैं, ठीक है, managing director, chief executive officer. स्थापना उन्नीस सौ छियानवे, एरिया वर्ल्ड वाइड, ठीक है। चलिए मूव करेंगे अगले क्वेश्चन, तेईसवां question. The Indian economic is projected to growth at how much percent in 2024? The World Bank said its latest South Asian Development Update on April 2, 2024. विश्व बैंक ने 2 अप्रैल 2024 को अपने नवीनतम दक्षिणी एशियाई विकास अपडेट में कहा है कि 2024 में भारतीय अर्थव्यवस्था के कितने प्रतिशत तक बढ़ने का अनुमान है, तो वो रहेगा 6.5%, ठीक है। चलिए मूव करेंगे चौबीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। What is the theme of World Intellectual Property Day 2024? विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2024 का विषय क्या है? तो वो विषय रहेगा B, I P and S D G, buildings our common future with innovation and creativity. और इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन, पच्चीसवां क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। क्वेश्चन क्या कर रहा है? What was the theme of National Maritime Day observed on April fifth twenty twenty four? पाँच अप्रैल 2024 को मनाए गए राष्ट्रीय समुद्र दिवस का विषय क्या है? उत्तर रहेगा navigating the future safety first. पाँच अप्रैल क्यों? क्योंकि पाँच अप्रैल को ही, पाँच अप्रैल को ही एस एस रॉयल्टी इंडिया से कहाँ गया था? यूनाइटेड किंगडम की तरफ गया था पहला शिप। इसलिए पाँच अप्रैल को हम लोग नेशनल मैरीटाइम डे के रूप में मनाते हैं। और इसका थीम भी अगर आपसे पूछ ले तो थीम रहेगा navigating the future safety first. तो ये रहा हमारा lecture three, lecture three, lecture two भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया, लेक्चर वन भी हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। तो इस तरह से हम लोगों ने टोटल 75 क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिया है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। आप लोग के लिए ही इतना ज़्यादा मेहनत हम लोग करते हैं, अगर आप लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा तो हम लोग को मोटिवेशन किस तरह से मिलेगा। हम लोग को मोटिवेट करने के लिए आपको सिर्फ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना है, इतना ही करना है बस। चलिए धन्यवाद।